आप हमारे channel acharya ashish semwal astrologer को like, comment, share, subscribe, bell icon दबाना न भूलें।
नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं आपके सम्मुख उपस्थित हूँ आज ज्योतिष संबंधी ज्ञान लेकर के। आज मैं जो आपको जानकारी देने वाला हूँ वह वर्ष कुंडली के ऊपर है। आज का जो विषय है वर्ष कुंडली का लग्न, जन्म कुंडली का कौन सा भाव है। एक बार दोबारा सुन लीजिए, वर्ष कुंडली का लग्न, जन्म कुंडली का कौन सा भाव है, इसके ऊपर मैं आपको आज जानकारी देने वाला हूं। वर्ष कुंडली का जो अध्ययन है वह जन्म कुंडली को सामने रखकर किया जाता है। वर्ष कुंडली भी सामने होनी चाहिए और जन्म कुंडली भी सामने होनी, तभी जाकर के आप यह निर्णय ले पाएंगे कि जो मैं आपको जानकारी देने जा रहा हूं। तो इसके लिए वर्ष कुंडली भी का वर्ष कुंडली भी सामने होनी चाहिए और जन्म कुंडली भी सामने होनी चाहिए। दोनों जब आपके सामने रखकर ही आप इसका विश्लेषण कर, कर पाएंगे और अध्ययन कर पा-, पाएंगे। यह देखना चाहिए कि वर्ष कुंडली का, इनमें यह देखना चाहिए वर्ष कुंडली का लग्न, जन्म कुंडली का कौन सा भाव है। थोड़ा मैं आपको उदाहरण बताने जा रहा हूँ। जैसे ये तुला लग्न की कुंडली मैंने बनाई है, तो तुला लग्न है, ये द्वितीय भाव में वृश्चिक राशि है, तृतीय भाव में धनु राशि है, चौथे भाव में मकर राशि है, पांचवें भाव में कुंभ राशि है, छठे भाव में मीन राशि है, सातवें भाव में मेष राशि है, आठवें भाव में वृष राशि है, भाग्य भाव नवम भाव में मिथुन राशि है, कर्म भाव में दसम भाव में कर्क राशि है, एकादश आय भाव में सिंह राशि है, द्वादश व्यय भाव में कन्या राशि। तो जैसे बस कुंडली निकालते हैं उसमें जैसे सपोज that आपका वर्ष कुंडली में मिथुन लग्न है, यहाँ पे मिथुन राशि है, तो आपको आपने इस चार्ट में जाना है, जन्म कुंडली के चार्ट में जाना है, तो वहाँ देखना है कि मिथुन राशि कहाँ पे बन रही है। तो मिथुन राशि आपकी बन रही है भाग्य भाव में। तो आपका जो वर्ष कुंडली का जो लग्न हुआ, जो वो लग्न हुआ वह आपकी कुंडली का भाग्य भाव हुआ। तो ऐसे ही मैं आपको बताने जा रहा हूँ। जैसे सपोज दूसरी, दूसरी तरह से समझ लीजिए आप, जैसे आपका वर्ष कुंडली में लग्न है सिंह लग्न, तो आपको यहाँ देखना है कि आपके कौन से भाव में सिंह राशि बन रही है। आपकी एकादश भाव में सिंह राशि बन रही है। इसका मतलब है कि वर्ष कुंडली का जो लग्न है, ये लग्न है, वह जन्म कुंडली का एकादश भाव है। इसी की मैं आपको जानकारी देने जा रहा हूँ कि आपने इसमें देखना है कि प्रथम भाव है, द्वितीय भाव है, तृतीय भाव है, चतुर्थ भाव है, पंचम भाव है, षष्ठम है, सप्तम है, अष्टम है, नवम है, दसम है, एकादश, द्वादश है। तो अब मैं आपको जानकारी देने वाला, अगर प्रथम भाव ही लग्न हुआ वर्ष कुंडली का तो क्या फल देता है। सपोज that यहाँ पे जो ये तुला लग्न है तो यहाँ पे वर्ष कुंडली का भी तुला लग्न हो गया, तो यह साल आपके लिए कैसा रहेगा, मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ। यदि वर्ष लग्न भी, यदि वर्ष लग्न भी जन्म लग्न ही हो तो, यदि वर्ष लग्न जन्म लग्न ही हो तो वह वर्ष पुनर्जन्म वर्ष कहलाता है। एक बार दोबारा सुन लीजिएगा, यदि वर्ष लग्न भी वही आया जो जन्म लग्न है तो वह वर्ष पुनर्जन्म वर्ष कहलाता है। ठीक है, ऐसा वर्ष स्वास्थ्य के लिए प्रबल घातक होता है। यह वर्ष स्वास्थ्य संबंधी दिक्कत पैदा करता है। यदि जातक पहले से रोगी हो या उसको पहले से लंबे रोग हो तो उस वर्ष बहुत ही ज़्यादा शरीर के लिए कष्टदायी होता है, मृत्यु तुल्य कष्ट उस व्यक्ति को होता है। स्वास्थ्य धीरे धीरे क्षीण होता रहता है, मानसिक परेशानी आती है, अकारण व्याघात होता है, कार्य में सिद्धि में बाधाएं आती हैं, शारीरिक कष्ट रहता है। ऐसा वर्ष जो ऐसा वर्ष रहता है जिस वर्ष लग्न ही वर्ष कुंडली का लग्न हो, वह वर्ष बहुत ही ज़्यादा खराब रहता है। वह निश्चित निश्चय समझना चाहिए, आपको यह समझना चाहिए कि वह वर्ष मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा कष्टदायी है और विशेषतः रोग इत्यादि के लिए तो बहुत ही ज़्यादा कष्टदायी वह वर्ष होता है। अगर जन्म कुंडली का लग्न ही वर्ष कुंडली का लग्न हो जाए तो, अगर जन्म कुंडली का द्वितीय भाव वर्ष लग्न हो, यहाँ पे आठ हो जाए तो यह क्या फल देता है। यदि वर्ष लग्न जन्म कुंडली का दूसरा भाव, यदि वर्ष लग्न जन्म कुंडली का दूसरा भाव हो तो, जैसे इसका दूसरा भाव क्या है, वृश्चिक राशि है, तो यहाँ पे वृश्चिक राशि वर्ष कुंडली की लग्न हो गई, तो यह वर्ष आय के लिए, नौकरी, रुपया, पैसा के लिए नवीनतम स्रोत पैदा करता है, मतलब नए नए रास्ते खोलता है पैसे रुपये के लिए, आपकी धन दौलत के लिए, तथा संपत्ति का बहुत ज़्यादा लाभ होता है। आप भूमि, भवन का बहुत ज़्यादा सुख भोगते हैं। आर्थिक दृष्टि से यह वर्ष शुभ अनुकूल रहता है, यह आपके लिए शुभ रहता है, मतलब बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। पर इस इसके साथ साथ इस वर्ष थोड़ा चोट, एक्सीडेंट की संभावनाएं बनी रहती है। सामान्य सामान्य बीमारी अथवा छोटी छोटी बीमारियां भी थोड़ा बहुत लगी रहती हैं और इनमें क्या क्या दवाइयों में आपका खर्च जाता है। जैसे छोटी मोटी बीमारी हो गई आपको, उसमें दवाइयों का खर्चा इत्यादि इस वर्ष लगा रहता है। लेकिन आपके लिए यह वर्ष ज़्यादातर अच्छा ही रहता है, थोड़ा बहुत मानसिक चिंताएं बनाता है। अगर जन्म कुंडली का द्वितीय भाव वर्ष कुंडली का लग्न हो तो, यदि वर्ष कुंडली का लग्न जन्म कुंडली का तृतीय भाव हो तो इस जो मैंने यहाँ पे कुंडली तुला लग्न की, इसके तीसरे भाव में धनु राशि बनती है, तो अगर वर्ष लग्न तृतीय भाव हो तो, तो ऐसा जातक, ऐसा व्यक्ति का वह वर्ष कैसा रहता, उस वर्ष वह व्यक्ति पराक्रम बहुत ज़्यादा करता, बहुत ज़्यादा मेहनत करता है, भाइयों की उन्नति तथा कीर्ति फैलती है। उस वर्ष की भाइयों की उन्नति होती है, चारों दिशाओं में कीर्ति फैलती है। उस वर्ष जातक के द्वारा कुछ ऐसा कार्य होता है, जातक के द्वारा कुछ ऐसा कार्य होता है जो समाज उपयोगी हो, समाज में जो क्या करते हैं उसको बहुत कीर्ति देता हो, कुछ सफलता प्रदान करता हो, ऐसा वर्ष वह होता है। उस वर्ष उस व्यक्ति की ख्याति बढ़ती है, सम्मान बढ़ता है और वह वर्ष उसके लिए बहुत ज़्यादा लाभदायी होता है। जिस वर्ष व्यक्ति का जन्म कुंडली का तृतीय तृतीय भाव वर्ष कुंडली का लग्न हो, जिस वर्ष जन्म कुंडली का तीसरा भाव वर्ष कुंडली का लग्न हो जाए तो वह वर्ष बहुत ही अच्छा रहता है। सब जगह से मेहनत, धन का लाभ, यश, कीर्ति, सम्मान उस व्यक्ति को मिलती है। अगर वर्ष कुंडली का लग्न जन्म कुंडली का चौथा भाव हुआ तो अब यहाँ पर के मैं लिख देता हूँ मकर राशि, क्योंकि इस लग्न में चौथे भाव में मकर राशि है तो आपका उस वर्ष का लग्न हो मकर लग्न हो गया। तो जिस वर्ष वर्ष कुंडली के जन्म कुंडली के चौथा भाव हुआ तो वह वर्ष जातक के लिए बहुत खुशियां लेके आता है, वो प्रसन्न रहता है, वह सुख समृद्धिवान होता है। उस वर्ष नया नई वाहन खरीदता है, नई नई जमीनें खरीदता है, वह सुंदर सुंदर भवन बनाने का निर्माण करता है, सभी प्रकार के सुखों को भोगता है, सभी प्रकार के सुखों की वस्तुओं को खरीदारी इत्यादि अपने लिए वह व्यक्ति करता है। और इसमें वह क्या करता है, अपना खर्चा धन धन लगाता है अपने कीर्ति पे, अपने यश पे, अपने सुख पे, अपने भोगों पे। जीवन में वह करता है ऐश्वर्य, सुख, सम्मान, सौभाग्य, वाहन, धन लाभ, ऐसा वर्ष उसके लिए बहुत ही अच्छा रहता है। जिस वर्ष वर्ष कुंडली का लग्न जन्म कुंडली का चौथा भाव हुआ। अब जिस जिस वर्ष कुंडली जिस वर्ष लग्न वर्ष कुंडली का लग्न पंचम भाव हुआ, उस वर्ष जैसे यहाँ पे तुला लग्न में कुंभ लग्न कुंभ है, तो आपके वर्ष कुंडली का जिस वर्ष जन्म कुंडली का पांचवा भाव हुआ, वह वर्ष कैसा रहता है? ऐसा वर्ष अनुकूल रहता है, बहुत अच्छा रहता है, उसके अनुकूल रहता है, वह वह वर्ष उसके लिए सुखदायक रहता है। उस वर्ष विवाह होता है व्यक्ति का, संतान का लाभ मिलता है, मनोवांछित कार्यों में सिद्धि होती है, मन के अनुसार उसको कार्य, जैसे वो कुछ काम करने जा रहा है उसमें उसको सिद्धि प्राप्त हो जाती है। अगर वह विद्यार्थी है तो परीक्षा में बहुत अच्छे नंबर आती है उस वर्ष, वह पढ़ने लिखने में बहुत तेज रहता है। जिस वर्ष जन्म कुंडली का पंचम भाव वर्ष कुंडली का लग्न बन जाए, वो विद्या के लिए अच्छा रहता है, संतान के लिए अच्छा रहता है और धन दौलत के लिए अच्छा रहता है, आय नौकरी व्यवसाय के लिए बहुत अच्छा रहता है। ऐसा वर्ष उद्यमी वर्ष कहलाता है, मतलब बहुत ज़्यादा अच्छा वर्ष कहलाता है। जातक अपने परिश्रम के बल पर सफलताएं प्राप्त करता है। जिस वर्ष जन्म कुंडली का पंचम भाव वर्ष कुंडली का लग्न हो तो। अब जिस वर्ष वर्ष कुंडली का लग्न जन्म कुंडली का षष्ठम भाव हो, अब यहाँ पे क्या हो जाए, मीन राशि बन जाए, मतलब सपोज that इस वर्ष इस कुंडली के अनुसार बता रहा हूँ, आपका कुछ भी हो सकता है, तो आप समझ रहे होंगे, पहले इसमें बता रहा हूँ। तो जिस वर्ष वर्ष लग्न कुंडली का षष्ठम भाव हुआ तो वह वर्ष बहुत ज़्यादा दिक्कत करता है। जैसे मुकदमेबाजी में पराजय हो जाना, अगर कोई कोर्ट कचहरी का केस है तो उसमें उसको क्या मिलती है, असफलता हाथ लगती है। शत्रु उसके ऊपर हावी रहते हैं, उसको उसको रोग इत्यादि का भय बना रहता है जातक को। कई प्रकार से बाधाओं से उसे संघर्ष करना पड़ता है तथा वह वर्ष उसके धन हानि, शत्रु की चिंता, घर में कलह, कई प्रकार की समस्याएँ लेके आता है। अग्नि का भय, अग्नि से जलने का खतरा, ऐसा वह वर्ष होता है होता है जब जन्म कुंडली का षष्ठम भाव वर्ष कुंडली का लग्न हो जाए तो वह वर्ष अनुकूल नहीं रहता, बहुत ज़्यादा कष्टदायी रहता है वह वर्ष। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ जन्म कुंडली का सप्तम भाव वर्ष कुंडली का लग्न हो जाए, या या तो कहें वर्ष कुंडली का लग्न जन्म कुंडली का सप्तम भाव हो तो यहाँ अगर एक लिख देता हूँ मैं यहाँ, आप समझ जाएंगे। तो वर्ष कुंडली का लग्न जन्म कुंडली का सप्तम भाव हो तो वह वर्ष मांगलिक कार्य में संपन्न होता है। उस वर्ष जातक का विवाह इत्यादि होता है, मांगलिक कार्य होते हैं, व्यवसाय जो उसका व्यवसाय वह उन्नति करता है। अगर कुमार या कुमारी है या लड़का है लड़की है, उस वर्ष उनके क्या कहते हैं हाथ पीले हो जाते हैं, उनकी शादी हो जाती है, अच्छा वर्ष वो रहता है। मनोवांछित सफलताएं उस वर्ष मिलती, मन के अनुसार सफलताएं उस वर्ष मिलती हैं और हर जगह से उस वर्ष खुशी के समाचार व्यक्ति को मिलते हैं। वह वर्ष उसके लिए अनुकूल रहता है जिस वर्ष जन्म कुंडली का सप्तम भाव वर्ष कुंडली का लग्न हो जाए, या कहें वर्ष कुंडली का लग्न जन्म कुंडली का सप्तम भाव हो तो। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं जन्म कुंडली का अष्टम भाव और वर्ष कुंडली का लग्न बन जाए, या वर्ष कुंडली का लग्न अष्टम भाव हो तो, ऐसा यहाँ पे दो लिखा हुआ है तो यहाँ पे दो हो जाए, आपकी वर्ष कुंडली में लग्न दो हो, आपका कुछ भी हो सकता है, आप समझ लें। तो वह वर्ष कैसा रहता है, यदि वो उस वर्ष लग्न जन्म कुंडली का आठवां भाव हो तो उस वर्ष जातक को घोर कष्ट उठाना पड़ता, उस वह वर्ष उसके लिए अच्छा नहीं रहता, कई प्रकार की समस्याएं लेके आता है। अचानक कुछ भी चीज हो जाना, आकस्मिक कुछ भी चीज़ हो जाना, एक्सीडेंट, चोट, कुछ भी उसको बीमारी अचानक लग जाना, कुछ भी समस्याएं अचानक आ जाना, कुछ भी प्रकार से केस, कोर्ट कचहरी का केस अचानक आ जाना, शत्रुओं का भय अचानक आ जाना, व्यक्ति के सामने धन संपदा को लेकर के टेंशन बन जाना, जीवन प्रत्येक क्षेत्र में असफलता सामने लगना, धन की हानि होना, अर्थ की हानि होना, मान सम्मान में दिक्कत करना। लेकिन वह वर्ष उसके लिए व्यक्ति को आध्यात्मिक दृष्टि से वह वर्ष ठीक रहता है, वो अध्ययन करता है, नई नई सोच, नई नई चीज़ों को सोचने वाला वह उस वर्ष बनता है व्यक्ति, नए नए कार्यों में दिमाग लगाने वाला वह व्यक्ति बनता है। उस वर्ष वह अपना खर्चा दवाई और तंत्र में भी वह व्यक्ति करता है, कि सोचता है कहीं मेरे ऊपर कुछ नहीं, कुछ कर तो नहीं लिया, तंत्र क्रियाओं में वह वर्ष में धन वह व्यक्ति अप, अपने ऊपर खर्च करता है। लेकिन उस वर्ष वह आध्यात्मिक ज्ञान भी ग्रहण करता है। जो जो वर्ष जन्म कुंडली का अष्टम भाव वर्ष कुंडली का लग्न हो तो, या कहें वर्ष कुंडली का लग्न जन्म कुंडली का अष्टम भाव हो तो। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं जन्म कुंडली का नवम भाव भाग्य भाव वर्ष कुंडली का लग्न हो तो। यहाँ पर तीन लिखता हूं मैं, जगह कम है यहाँ पे, आप समझ लें मैं जहाँ अंक लिख रहा हूं। तो, तो वर्ष कुंडली का लग्न जन्म कुंडली का भाग्य भाव हो तो, या कहें जन्म कुंडली का भाग्य भाग्य भाव वर्ष कुंडली का लग्न हो तो वह वर्ष व्यक्ति के लिए भाग्योदय वर्ष कहलाता है। उस वर्ष व्यक्ति का भाग्य उदय होता है। उस वर्ष व्यापार में पूर्ण सफलता मिलती है, सुख सुविधाएं एवं मनोकामनाएं सिद्ध होती हैं, कार्यों में कार्यों में व्यक्ति की सफलता मिलती है, जो भी कार्य व्यक्ति करता है उसमें उसको सफलता मिलती है, वह प्रसन्न चित्त रहता है वह व्यक्ति उस वर्ष। जीवन प्रत्येक क्षेत्र में सफलताएं हाथ लगती हैं, उसको प्राप्त होती हैं तथा विशेष आर्थिक आर्थिक लाभ भी व्यक्ति को मिलता है, समाज में सम्मान मिलता है। जिस वर्ष जन्म कुंडली का भाग्य भाव या नवम कहें वह वर्ष कुंडली का लग्न हो जाए, वर्ष कुंडली का लग्न आपकी कुंडली का जन्म कुंडली का भाग्य स्थान हो तो उस वर्ष समझो सुख सब प्रकार की सुख सुविधाएं व्यक्ति को मिलती हैं, मनोवांछित नए नए कार्य व्यक्ति करता है, नए नए व्यक्तियों से मिलता है, अपने पराक्रम के बल पर, अपने मेहनत के बल पर वह भाग्य को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करता है। जिस वर्ष जन्म कुंडली का भाग भाग्य भाव वर्ष कुंडली का लग्न हो, जिस वर्ष जन्म कुंडली का कर्म भाव वर्ष कुंडली का लग्न हो तो, या कहें वर्ष कुंडली का जो लग्न है वह जन्म कुंडली का दसम भाव कर्म भाव तो वह वर्ष कैसा रहता है, उस वर्ष को उस वर्ष सफल वर्ष कहला कहलाता है। वह वर्ष सफल वर्ष रहता है। अनेक पर, पर, प्रकार की उसको समाज में अपनी मेहनत के दम पर उसको कई प्रकार के सम्मान मिलते हैं, उसको कई प्रकार के अवार्ड मिलते हैं। जैसा विद्यार्थी है तो उसको क्या करते हैं, उस वर्ष विद्या में सर्वश्रेष्ठ स्थान मिले, या वह किसी कार्य में नौकरी इत्यादि में अच्छा, वह वर्ष उसके लिए बहुत उन्नति रहे। राजकीय सेवा में वह अगर वह व्यक्ति है, जैसे सरकारी कार्यों में है, तो वह वर्ष उसके लिए सफलताएं रहे, उन्नति कारक रहे, उसकी पदोन्नति हो जाए या उसकी क्या कहते हैं प्रमोशन हो जाए, वह वर्ष उसके लिए बहुत श्रेष्ठ रहता है। और अगर कोई राजनीति क्षेत्र में है, वह वर्ष अगर चुनाव है तो वह वर्ष, वर्ष उसके लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक हो, वह विजय प्राप्त करे। और हर एक जगह से व्यक्ति को सम्मान इत्यादि सब कुछ मिलता है उस वर्ष, जिस वर्ष। और अगर भूमि पिता संबंधित है, पिता के सम्मान को वह व्यक्ति बढ़ाता है, पैतृक संपत्ति उसको मिलती है, उसको दुगना तिगुना चौगुना बनाने वाला वो होता है। उस पैतृक संपत्ति किसी का कुछ माता पिता की फैक्ट्री है में या कुछ बिजनेस है, उस बिजनेस को वह व्यक्ति क्या करता है, बहुत ही ज़्यादा बढ़ाने वाला वो। जिस वर्ष जन्म कुंडली का कर्म भाव दसम भाव वर्ष कुंडली का लग्न हो जाए तो वह वर्ष बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। अब मैं बताने जा रहा हूँ जन्म कुंडली का एकादश भाव वर्ष कुंडली का लग्न हो तो। अब आप समझें, वर्ष कुंडली का लग्न है, जो लग्न है वह आपकी कुंडली का क्या हो, एकादश भाव, आय भाव, नौकरी भाव, वह वर्ष आपके लिए कैसा रहता है। यदि वर्ष लग्न जन्म कुंडली का ग्यारहवां भाव हो तो उस वर्ष जातक को व्यापार में श्रेष्ठ धन लाभ होता है। उस वर्ष व्यक्ति कई लोगों को रोजगार देता है, अपने द्वारा कई लोगों को रोजगार लगाता है। ऐसा व्यक्ति जिसका वर्ष कुंडली का लग्न जो है एकादश भाव, ऐसा व्यक्ति बहुत लोगों को रोजगार लगाने वाला होता है, काफी हद तक आर्थिक समस्याओं को मिटाने वाला होता है, कई लोगों को रोजगार देने वाला ऐसा व्यक्ति होता है। उस वर्ष रुका हुआ धन व्यक्ति को अचानक मिल जाता है।
उस वर्ष व्यक्ति को चारों तरफ से धन संपदा का लाभ मिलता है, प्रबल लाभ मिलता है और विद्या बुद्धि के लिए भी वह वर्ष बहुत अच्छा रहता है, ज्ञान के लिए वह वर्ष अच्छा रहता है, नौकरी पेशे के लिए वह वर्ष अच्छा रहता है, धन को इकट्ठा करने के लिए वह वर्ष अच्छा रहता है। जिस वर्ष वर्ष कुंडली का लग्न एकादश भाव, जन्म कुंडली का एकादश भाव हो तो। अब जिस वर्ष जन्म कुंडली का द्वादश भाव आपका वर्ष कुंडली का लग्न हो तो, मैं यहाँ पे या वर्ष कुंडली का लग्न जन्म कुंडली का द्वादश भाव हो तो, व्यय भाव खर्चा भाव हो तो वह वर्ष कैसा रहता है? उस वर्ष व्यक्ति को बहुत ज़्यादा हानि का सामना करना पड़ता है। लोग उसकी झूठी निंदा करते हैं, उसकी प्रसन्नता करते हैं, झूठी झूठी बातें कहें, भाई साहब आप तो बहुत बड़े ज्ञानी हैं, भाई आ, भाई साहब आपके लिए आप तो समाज में बहुत सम्मानित हैं। लोग उसकी उसका क्या करते हैं, व्यक्ति की झूठी झूठी निंदा करते हैं और बहुत प्रसन्न होता है, अपना धन को खर्च करता है लोगों के ऊपर। और व्यक्ति क्या करता है, व्यसनों के ऊपर, कई प्रकार के व्यसनों के ऊपर अपना धन को व्यय करता है। बहुत अधिक फालतू खर्च करने वाला जातक ऋणग्रस्त, वह वर्ष उसके लिए क्या होता है, ऋणग्रस्त भी होता है। वह वर्ष उसके लिए कई प्रकार के जगह से वह धन ले लेता है और वह वर्ष उसके लिए बहुत ज़्यादा दुखदायी होता है। मानसिक चिंताएं उस वर्ष उसको व्यक्ति को बढ़ती है और आध्यात्म में भी वह व्यक्ति जुड़ता तो है, लेकिन उसमें सफलता व्यक्ति को नहीं मिलती है कि कहीं किसी प्रकार से भी वह धन का सदुपयोग नहीं कर पाता है। व्यय भाव अगर आपका जन्म कुंडली का लग्न हो तो, मैंने आपको बताया वर्ष कुंडली का लग्न जन्म कुंडली का कौन सा भाव है, इसके बारे में मैंने आपको विस्तार रूप से विवेचन किया। आगे भी मैं आपको कुछ न कुछ ज्योतिष संबंधी ज्ञान लाता रहूँगा, आपको जानकारी देता रहूँगा। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिन्होंने मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आप दर्शक मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को आप लाइक करें, कमेंट करें और शेयर ज़रूर करें। और मुझे लिखें कि मैं जो ज्ञान आपको देता हूँ वह आपको कैसा लगता है, मेरे बताने का तरीका कैसा लगता है, आपको मेरे बोलने का तरीका कैसा लगता है, मुझे लिखें। अगर आप किसी प्रकार से मुझे प्रश्न करना चाहते हैं आध्यात्मिक दृष्टिकोण से, पूजा पाठ, जन्म कुंडली संबंधित, पुराण इत्यादि, सनातन धर्म संबंधित आप मेरे से प्रश्न करना चाहते हैं, आप मुझे कमेंट कर सकते हैं और मैं आपका जवाब कमेंट के माध्यम से या आपको आने वाले वीडियो के माध्यम से आपको दूंगा। तब तक के लिए मुझे आज अनुमति दीजिए। नमस्कार।